हेलो बच्चों, कैसे हो? पिछले वीडियो lecture में हमने टोटल तीन प्रॉपर्टीज़ आपको दिया था DEFINITE INTEGRATION का। आज के इस वीडियो lecture में भी टोटल तीन प्रॉपर्टीज़ मैं देने जा रहा हूँ। That means पूरा का पूरा सिक्स प्रॉपर्टीज़ हो गया। अगर ये अच्छे से समझ में आ गया तो आप DEFINITE INTEGRATION से आने वाले किसी भी प्रॉब्लम को बहुत ईजिली कर लोगे। तो अगेन इस वीडियो lecture में मैं आपको क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है, क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, उसके बारे में कंप्लीट आइडिया देने जा रहा हूँ। तो ध्यान से देखो, प्रॉपर्टीज़ नंबर वन इस वीडियो lecture का और इन जनरल प्रॉपर्टीज़ नंबर फोर हो जाएगा। That is a to b f of x d x का अगर आपने integration किया और इंटीग्रल वैल्यू आई आ रहा है तो ध्यान देना यही वैल्यू किसके बराबर होगा, a to b f of a plus b minus x. That means क्या करना है, दोनों लिमिट की वैल्यू को ऐड कर करके और प्लस कर देना है और माइनस एक्स। तो a to b f of a plus b minus x d x भी किसके बराबर होगा, आई के बराबर ही होगा। ये है प्रॉपर्टी नंबर फोर। इसलिए इन जनरल हम कह सकते हैं कि अगर ए जीरो हो गया, अगर इफ ए जीरो है तो फिर integration क्या हो जाएगा, zero to b f of x d x. इसकी जो वैल्यू आएगी वही value zero to b f of zero और बी को जोड़ेंगे तो बी होगा, तो b minus x d x के बराबर होगा। तो कहने का मतलब जो है वो ये है कि इसमें वेरी सिंपल है, a to b f of x d x की वैल्यू जो आएगी वही value a to b f of a plus b minus x d x की भी होगी। That means limit की दोनों वैल्यू को जोड़ कर करके माइनस कर देना एक्स, तो वो भी सेम ही आएगा। वैसे ही नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है that is again very important, zero to two a f of x d x को आप ऐसे लिख सकते हो, जीरो से, ध्यान देना यहाँ जीरो से टू टाइम्स ऑफ ए है, यहाँ जीरो से f of x d x लिख सकते हैं, प्लस जीरो से a f of two a minus x d x. आप जीरो से टू ए को इस फॉर्म में लिख सकते हैं। ध्यान देना यहाँ टू ए यहाँ ए है, right. Zero to a f of x d x plus zero to a f of two a minus, इन दोनों को जोड़ करके फिर वैसा ही किया माइनस एक्स डी एक्स। अब इस पे ध्यान देना है, अगर f of two a minus x अगर माइनस एफ एक्स के बराबर होता है तो यहाँ पे minus f x plus f x cancel हो जाएंगे, तो इसलिए integration की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। तो आपको चेक करना है कि f of two a minus x minus of f x के बराबर तो नहीं हो रहा है, और अगर f of two a minus x f x के बराबर हो जाता है तो इस केस में फिर ये क्या हो जाएगा, दोनों ऐड हो जाएंगे, तो two times zero to a f of x d x. तो प्रॉपर्टी नंबर टू भी जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है कि जीरो से two a f of x d x निकालना है तो उसको ऐसे लिख सकते हैं। आपको क्विकली चेक करना है पहले कि f of two a minus x क्या आ रहा है। अगर f of two a minus x minus of f x है तो डायरेक्टली integration की वैल्यू जीरो, और अगर f of two a minus x f x के बराबर हो रहा है तो two time zero to a f of x d x हो जाएगा।
प्रॉपर्टीज़ नंबर थ्री जो कि सिर्फ और सिर्फ पीरियोडिक फंक्शन के लिए है। और हम कैसे पहचानेंगे कि ये पीरियोडिक फंक्शन है, तो पीरियोडिक फंक्शन एक सर्टेन इंटरवल के बाद फिर से अपनी ग्राफ को या अपनी वैल्यू को क्या करता है, रिपीट करता है। फॉर एग्जांपल साइन एक्स, तो जीरो से टू पाई में जैसा ग्राफ होगा वैसा ही टू पाई से फोर पाई में होगा, या फिर हम ऐसा बोल सकते हैं पाई से थ्री पाई में जैसा होगा वैसा ही थ्री पाई से फाइव पाई में होगा। तो एक सर्टेन इंटरवल के बाद वो फिर से अपनी वैल्यू को या अपने ग्राफ को रिपीट करते हैं, तो ऐसे फंक्शन को बोलेंगे पीरियोडिक फंक्शन। आप कैसे पहचानेंगे पीरियोडिक फंक्शन है कि नहीं, तो f of t plus x किसके बराबर आना चाहिए, एफ ऑफ एक्स के, where what is t here, t is period of that function. तो अगर सपोज करो कि पीरियोडिक फंक्शन है तो उसका integration जीरो से n t f of x d x अगर आपको करना हो तो ये एन को बाहर कर देना, जीरो से t f of x d x हो जाएगा, where what is n, n belongs to integer और t is period of that function. ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ग्राफ से समझ लेते हैं, क्योंकि किसी ने अगर सपोज करो जीरो से लेकर के टू पाई तक इंटीग्रेट किया तो ये जो वैल्यू होगी वही वैल्यू टू पाई से फोर पाई में होगा, राइट। तो इसलिए एक फिक्स जो टाइम पीरियड वाला होगा वो उसमें इंटीग्रेट कर करके उसके बाद मल्टीप्लाई कर देंगे कि कितने टाइम पीरियड तक पूछा गया है। तो इसलिए इसको बिल्कुल ग्राफिकली समझना है। जैसे साइन एक्स का पीरियड यहाँ पे टू पाई है, तो जितने भी पीरियोडिक फंक्शन है उसमें ही सिर्फ ये लगाएंगे। वैसे ही अगर ए से a plus n t f of x d x है, अगेन ये रूल भी पीरियोडिक फंक्शन के लिए ही है, तो ये क्या हो जाएगा n times of zero to t f of x d x. कहने का क्या मतलब हुआ कि स्टार्ट आप कहाँ से कर रहे हो उस पर डिपेंड नहीं करता है, ए से ए प्लस एन टी हो तो भी ऐसा ही रहेगा, या फिर जीरो से एन टी हो तो भी ऐसा ही रहेगा। तो ये तीन प्रॉपर्टीज आपको integration की क्लियर होनी चाहिए। अब मैं इस पे बेस आपको प्रॉब्लम लेकर के समझाता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन में जीरो से pi by two, two log sine x minus log sine two x d x की वैल्यू आपको बताना है। तो ध्यान से देखो इसको कैसे डील करेंगे। सबसे पहले जीरो से पाई बाई टू तक है, right, two log sine x minus ये साइन टू एक्स को ओपन कर दो तो क्या हो जाता है two sine x into cos x, तो इसको क्या लिख सकते हैं log two sine x into cos x, और इस पूरे का आपका integration है। अब ध्यान से देखो आप कि इसको हम मैं क्या लिख सकता हूँ, जीरो से पाई बाई टू, ये टू लॉग साइन एक्स। अब ध्यान से देखो ये a b c, log a b c क्या हो जाता है, log a plus log b plus log c, तो ये माइनस में लॉग टू हो जाएगा, माइनस में लॉग साइन एक्स हो जाएगा और माइनस में लॉग कॉस एक्स हो जाएगा, और ये पूरे का डी एक्स रहेगा। ऐसा करने से ध्यान से देखो ये माइनस में लॉग साइन एक्स है और ये टू लॉग साइन एक्स है, तो एक कैंसिल हो जाएंगे, तो क्या बचेगा जीरो से पाई बाई टू, सिर्फ क्या बचेगा यहाँ पे log sine x, right, minus में जीरो से पाई बाई टू क्या बचेगा लॉग टू, राइट, और ये वाला एक बच जाएगा माइनस जीरो से पाई बाई टू लॉग कॉस एक्स, ये सब डी एक्स के साथ होंगे, राइट, ये आ जाएगा। मैंने इसको स्प्लिट कर दिया। तो अब यहाँ पे वो प्रॉपर्टी लगाना, ध्यान से देखो, अगर मैं इन दोनों लिमिट को ऐड कर दूं तो zero plus pi by two क्या हो जाएगा, पाई बाई टू, और cos pi by two minus x, we know अगर मैं इसको निकालता हूँ जीरो से पाई बाई टू, अगर log of cos x d x है तो this is also equal to zero से pi by two log of cos of pi by two minus x d x, right, यह भी प्रॉपर्टी पड़ा। और cos pi by two minus theta क्या हो जाता है, साइन थीटा, तो ये किसके बराबर हो गया, जीरो से pi by two log of sine x d x, ये इसी के इक्वल हो जाएगा। तो ध्यान से देखो ये और ये इक्वल हो गए तो क्या हो जाएंगे, ये कैंसिल ही हो जाएंगे, तो सिर्फ क्या बच गया, ये लॉग टू एक फिक्स नंबर है, एक फिक्स वैल्यू है, तो बाहर आ जाएगा, तो सिर्फ क्या हो जाएगा, माइनस में लॉग टू और एक्स और लिमिट जीरो से पाई बाई टू, तो यहाँ पे पुट करेंगे एक्स की जगह pi by two minus zero, तो पाई बाई टू ही रहेगा, तो क्या हो जाएगा माइनस में pi by two log two, so your option will be D. तो यहाँ पे ध्यान से देखना कैसे प्रॉपर्टीज़ को यूज करते हैं और यहाँ पे हमने कैसे यूज किया है, तो इसको अच्छे से समझ लेना आपको। वैसे ही क्वेश्चन नंबर टू में जीरो से four pi mod cos x d x है, तो we know कि कॉस एक्स क्या है, पीरियोडिक फंक्शन है। अब ध्यान से देखो तो मॉड लगा दिया है तो जो भी ग्राफ नीचे होगा वो कहाँ आ जाएगा, ऊपर में आ जाएगा। जीरो से फोर पाई में पहले नॉर्मल कॉस एक्स का ग्राफ कैसा होता है, you know zero पे वैल्यू वन होती है, तो ये इस टाइप से आपका आ जाता, राइट। ये कॉस एक्स का ग्राफ ये जीरो हो गया, राइट, यहाँ पे पाई बाई टू पे जीरो, यहाँ पे पाई पे माइनस वन, ये थ्री पाई बाई टू पे जीरो और ये टू पाई पे वन, तो ये टू पाई हो गया। फिर यहाँ से जाकर करके चूँकि फोर पाई तक हमें जाना है तो ध्यान से देखो तो बिल्कुल ऐसा ही ग्राफ बनेगा यहाँ तक, राइट। तो ये आपका हो गया यहाँ फोर पाई, अगर टू पाई पे वैल्यू वन है तो फोर पाई पे वैल्यू वन होगा। तो अब चूंकि ये तो कॉस एक्स का, लेकिन मॉड लेंगे तो ये जो नीचे वाला पार्ट है वो ऊपर चला जाएगा, तो मैं ऐसे ऊपर यहाँ पे ऐसे दिखा रहा हूँ, ये भी ऊपर आ जाएंगे और ये भी ऊपर आ जाएंगे, नीचे से मैं हटा दे रहा हूँ। तो ये भी एक चीज़ समझना आपको कि चूंकि हमारा ग्राफ ऑलवेज एक्स एक्सिस के ऊपर है इसलिए इसका integration वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव आएगा, तो ऑप्शन सी तो वैसे भी पॉसिबल नहीं है, राइट। ये सब भी चीज़ समझना आपको। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो अगर मैं जीरो से लेकर करके तो इसको क्या बोल सकते हैं, इसका जो अगर आप ध्यान से देखो इसका जो इंटरवल है या टाइम पीरियड है वो क्या है, ध्यान से देखो तो पाई है, तो इसलिए ये जीरो से एन पाई हो गया, मतलब फोर है यहाँ पे, तो फोर बाहर आ जाएगा, जीरो से पाई कॉस ऑफ एक्स का मॉड डी एक्स हम लिख सकते हैं।
बात समझ में आ रही है? अब यहाँ पे ध्यान देना है कि ये जो कॉस ऑफ एक्स है जीरो से पाई में, अगर ध्यान से देखो, अगर दोनों को जोड़ दे लिमिट को, जीरो प्लस पाई, पाई हो जाएगा, तो कॉस एस एक सौ अस्सी माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा ही, तो that means f of two a minus x f x के बराबर हो रहा है। तो इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं four into two times of zero से pi by two cos x d x, right. और ध्यान से देखो जीरो से पाई बाई टू में कॉस एक्स डी एक्स जो होगा वो integration वैल्यू वन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कॉस एक्स पॉजिटिव हो जाएंगे तो साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस, तो कॉस का integration हो जाएगा साइन, साइन एक्स हो जाएगा integration, और पाई बाई टू से जीरो लिमिट पुट करेंगे तो sine pi by two one, sine zero zero, तो ये क्या हो जाएगा four into two into one that is eight. So your option will be B. तो ध्यान से समझना, इसमें बहुत सारी चीज़ हमने समझाने की कोशिश की है। मॉड वगैरह आएगा तो नीचे वाला ग्राफ ऊपर चला जाएगा, आप नॉर्मल ग्राफ ड्रॉ करेंगे और नीचे वाली सारी नेगेटिव वैल्यू पॉजिटिव वैल्यू में चले जाएगी। दूसरा ये कि इसका मॉड ऑफ कॉस एक्स का अब जो पीरियड है वो क्या हो चुका है, ये ध्यान देना, पीरियड अब पाई हो गया क्योंकि एक सौ अस्सी डिग्री के बाद फिर से ये क्या करेंगे, अपने ग्राफ को रिपीट करेंगे। तो ये चीज़, तो ये जीरो से एन पाई हो गया, एन क्या है यहाँ पे फोर, तो वो बाहर निकाल दिया। फिर जीरो से pi mod of cos x d x, और फिर यहाँ पे वो वाली प्रॉपर्टी लगाया, इन दोनों को जोड़ कर करके माइनस कर रहा हूँ तो ये एफ ऑफ एक्स के बराबर ही आ रहा है, तो इसलिए टू टाइम्स जीरो से पाई बाई टू हो जाएगा और इस टाइप से आप सॉल्व कर सकते हो। तो ये दोनों ही प्रॉब्लम बहुत अच्छे हैं उस प्रॉपर्टीज़ को समझाने के लिए, आप ध्यान से समझ लें। क्वेश्चन नंबर थ्री में जीरो से pi x tan x divided by sec x plus cos x d x का integration बताना है। तो ध्यान से देखो कैसे थिंक करेंगे। जीरो से पाई ये क्या हो गया, x tan x divided by sec x plus cos x d x. अगर इसकी integration वैल्यू मैं आई मान रहा हूँ तो आप ध्यान से देखो वही प्रॉपर्टी लगाऊंगा, कौन सा, कि इन दोनों को ऐड करूंगा तो जीरो प्लस पाई पाई हो जाएगा, तो एक्स की जगह क्या पुट करना, पाई माइनस एक्स, तो पुट करो तो यहाँ पे ध्यान से देखो ये जीरो से पाई एक्स की जगह क्या हो जाएगा, पाई माइनस एक्स, ये टेन एक्स की जगह pi minus x divided by sec x की जगह pi minus x plus cos pi minus x. अगर आप ध्यान से देखो तो this is also equal to zero से पाई, ध्यान से देखो टेन एक्स अस्सी माइनस थीटा टेन थीटा ही होगा, ये भी सेक थीटा ये भी कॉस थीटा, तो इसको एक बार और लिख देता हूँ pi minus x into tan x divided by ये क्या हो जाएगा sec x plus cos x d x, और ये भी आपका क्या बाय the way आई है प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग। तो ध्यान से देखो अगर मैं इसको और इसको दोनों को ऐड कर दूं तो क्या हो जाएगा two I is equal to integration zero से पाई, अब ध्यान देना ये पाई टेन एक्स होगा माइनस एक्स टेन एक्स होगा, नीचे तो सेम ही है तो राइट एलसीएम सेम होगा, तो ये प्लस एक्स टेन एक्स है ये माइनस एक्स टेन एक्स है, कैंसिल हो जाएगा तो सिर्फ बचेगा क्या pi tan x divided by sec x plus cos x d x.
पाई एक कांस्टेंट नंबर है, बाहर आ जाएगा, तो ध्यान देना क्या हो जाएगा, दिस इज पाई जीरो से पाई, राइट। अब ध्यान से देखो ये तो हो गया आपका tan x divided by sec को क्या लिखेंगे, वन बाई कॉस। तो ध्यान से देखना ये वन बाई कॉस होगा तो और इधर मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो one plus cos square x, नीचे में कॉस है तो ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा कॉस एक्स। टेन को क्या लिख सकते हैं, sine by cos, cos cos cancel, सिर्फ साइन बचेगा, तो दिस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो से पाई ऊपर में साइन एक्स बचेगा, नीचे में one plus cos square x d x. अब क्या करेंगे, कॉस एक्स को मैं पुट करूंगा टी, तो इसलिए ध्यान देना minus sine x d x क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो डी टी, राइट। तो ध्यान से देखो ये कैसे चेंज हो जाएगा, pi times of integration sine x d x की जगह क्या लेंगे आप, ध्यान दें माइनस डी टी, और ये वन प्लस कॉस एक्स की जगह टी, तो ये टी स्क्वायर। तो अब ये ध्यान से देखो तो ये one upon one plus t square, तो इसका integration क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स एक्स माइनस में आ जाएगा बाहर, तो ये माइनस में टेन इनवर्स ऑफ टी हो जाएगा। अब यहाँ पे आप चाहो तो लिमिट को इंटरचेंज भी कर सकते थे, कैसे, अगर जीरो पुट करते तो टी की वैल्यू हो जाती वन, और अगर पाई पुट करते तो टी की वैल्यू हो जाती माइनस वन। तो डेट मीन्स ये वन से लेकर के कहाँ तक होता, माइनस वन। अब अगर इसको मैं चेंज करता तो you know कि माइनस आना था, ऑलरेडी एक माइनस था तो बाहर प्लस में आ जाते, तो इसलिए मैं पूरा कर दे रहा हूँ। और ये अब लिमिट चेंज हो गया है माइनस वन से वन तक। तो ध्यान दो टेन इनवर्स ऑफ वन कितना हो जाएगा, पाई बाई फोर, और tan inverse of minus one तो ये भी क्या हो जाएंगे, ध्यान देना पाई बाई फोर में, वो भी माइनस में, तो ये क्या हो जाएगा two times of pi by four, that means what, ये पाई बाई टू आ चुका है। और ये सब किसके बराबर है, ऑलरेडी एक पाई बाहर मल्टीप्लाई है और यहाँ टू आई है, तो two I is equal to pi square by two, तो आई कितना हो गया पाई स्क्वायर बाई फोर। तो ध्यान से समझना और your option will be C. तो आप ध्यान से देख लो, अगर आप कोई सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करोगे तो फिर लिमिट को भी इंटरचेंज कर दिए तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर यहाँ पे टी की जगह कॉस एक्स पुट करना होता, फिर वैल्यू निकालते। तो उससे अच्छा है कि आप लिमिट की वैल्यू इंटरचेंज कर दो और प्रॉपर्टी को यूज करो। तो इस टाइप से आपको करना है। वैसे ही क्वेश्चन नंबर फोर में पाई बाई सिक्स से pi by three d x upon one plus root under of tan x. तो ध्यान से देखो, ये तो पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री रहने दो, इसको ध्यान से देखो कैसे लिखेंगे, रूट टेन एक्स को क्या लिख सकते हैं, sine x by cos x. तो ध्यान से देखना तो क्या हो जाएगा, ये ऊपर में चला जाएगा कॉस एक्स, तो ये root cos x divided by यहाँ पे साइन बाय कॉस था तो इधर कॉस एक्स रूट हो जाएगा प्लस रूट साइन एक्स हो जाएगा और ये डी एक्स। अब ध्यान से देखो, ये दोनों लिमिट को ऐड करूंगा मैं तो कितना बन जाएगा, pi by six plus pi by three that is pi by two. तो वो मैं प्रॉपर्टी लगा रहा हूँ कि अगर ये integration आई के बराबर है तो ये integration भी पाई बाई सिक्स से लेकर के पाई बाई थ्री कॉस, ध्यान देना pi by two minus x हो जाएगा, नीचे में फिर से वही cos pi by two minus x plus sine pi by two minus x d x, ये भी किसके बराबर होगा, आई के, उसी प्रॉपर्टी से। अब देखो cos pi by two minus theta sine theta हो जाएगा, तो ऊपर में क्या हो गया एक्चुअली में रूट साइन एक्स, नीचे में अभी भी ये क्या हो जाएगा, ये साइन एक्स और ये रूट कॉस एक्स, चूँकि दोनों प्लस में है तो ये दोनों सेम ही हो गए। तो अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं, क्योंकि ये भी आई के बराबर है, ध्यान देना ये भी आपका आई के बराबर, इन दोनों को ऐड कर दूं तो क्या हो जाएगा two I is equal to, ध्यान दो ये भी सेम और ये दोनों ऐड प्लस हो जाएंगे तो ये कैंसिल हो जाएंगे, तो two I is equal to integration one हो जाएगा पाई बाई थ्री से ले पाई बाई सिक्स से लेकर के pi by three d x, right. और डी एक्स का integration एक्स हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ध्यान दो two I is equal to pi by three minus pi by six, तो सिक्सटी डिग्री से थर्टी डिग्री तो ये पाई बाई सिक्स हो जाएगा, तो आई कितना हो जाएगा pi by twelve. So your option will be what, B. तो ध्यान से समझो, मैंने ये टोटल चार प्रॉब्लम लेकर के वो सारी प्रॉपर्टी को अच्छे से समझाने की कोशिश की है। इसी तरीके से आपको थिंक करना है। मैं एक आइडिया दे दूंगा बेटा आपको, अब आप इस पे भी सारे प्रॉब्लम को करेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। नाउ जाते जाते ज्ञान की बात, और डेट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कहीं पे भी ऐसे हो differentiation of integration of g of x से h of x f of t d t, that means अगर लिमिट में जो दोनों अपर और लोअर लिमिट है वो वेरिएबल के फॉर्म में हो या फिर कोई एक वेरिएबल के फॉर्म में हो तो भी चलेगा, एक कांस्टेंट हो एक वेरिएबल हो तो भी चलेगा, या दोनों वेरिएबल हो f of t d t. तो कैसे करना है ध्यान से देखो, ऊपर वाली लिमिट को पहले पुट कर देना है टी की जगह, तो राइट, तो क्या हो जाएगा f of h of x, और फिर ऊपर वाले को डिफ्रेंशिएट कर करके मल्टीप्लाई कर देना है, माइनस फिर से क्या करेंगे नीचे वाले को पुट करेंगे तो f of g of x और फिर नीचे वाले का डेरिवेटिव। तो ये ध्यान देना इंपॉर्टेंट है, कभी भी इस टाइप का कंडीशन आए तो। यहाँ पे एक स्पेशल केस लिया है कि अगर नीचे वाला लिमिट एक कांस्टेंट है तो उस केस में क्या हो जाएगा, करेंगे तो वैसे ही ऊपर वाली लिमिट को पुट किया उसका डेरिवेटिव, और फिर इसको पुट करते हैं तो एफ ऑफ ए और फिर इसका डेरिवेटिव जो कि कांस्टेंट है तो डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, इसलिए ये जीरो हो जाएगा। तो इस केस में आपका सिर्फ इतना ही रह जाएगा। तो ये वाला पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना, कई बार हम यूज कर सकते हैं। उस पर बेस एक एग्जांपल भी लिया है, जैसे d by d t of t square से t cube one upon log x d x आपको बताना है। तो इस टाइप का जब भी कंडीशन है ध्यान देना, integration से बाहर डिफ्रेंशिएशन है और ये लिमिट जो है वो वेरिएबल के फॉर्म में, राइट। तो यहाँ पे ध्यान देंगे कैसे करेंगे। तो अभी आपको क्या बोला है, एक्स की जगह जो वेरिएबल है उसकी जगह क्या आ जाएगा, ये वाला, तो क्या हो जाएगा one upon log of x की जगह क्या हो जाएगा टी क्यूब इंटू फिर इसका डेरिवेटिव तो क्या हो जाएगा थ्री टी स्क्वायर, फिर माइनस, फिर उसके बाद ये नीचे वाली लिमिट पुट करेंगे तो one upon log of T square और फिर इसका डेरिवेटिव तो क्या हो जाएगा टू टी। ये कहने का मतलब है। इसलिए अगर ये कांस्टेंट होता इस टाइप से तो इधर वाला टर्म जीरो ही हो जाता। तो आप ध्यान से देखो, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये you know ये बाहर आ जाएगा थ्री, तो क्या हो जाएगा one upon three log T into three T square minus one upon ये भी क्या हो जाएगा टू लॉग टी इंटू में टू टी, ये टू टू कैंसिल, ये थ्री थ्री कैंसिल, तो क्या हो जाएगा T square upon log T minus T upon log T. तो अगर लॉग कॉमन ले लेंगे और टी कॉमन ले लेंगे तो टी बाई लॉग टी, यहाँ बचेगा टी माइनस वन, तो ये आपका आंसर हो जाएगा इस टाइप से। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूला है ये, कभी-कभी हम यूज कर सकते हैं। दूसरा जो पॉइंट है that is again very important और इसका भी ध्यान रखना है। ध्यान रहे ये कब लगाना है, जब DEFINITE INTEGRATION की बात हो रही हो। एरिया में ये कंसेप्ट नहीं लगाना है। DEFINITE INTEGRATION की अगर बात हो रही है, अगर आपको DEFINITE INTEGRATION की वैल्यू पूछा जा रहा है तो एक बार आपको ये ज़रूर ध्यान देना है कि आपका कर्व किस टाइप से है। अगर आपका कर्व एक्स एक्सिस के ऊपर ही है तो ऑलवेज उसका जो integration वैल्यू आएगा वो पॉजिटिव वैल्यू आएगा, इसलिए कोई एक ऐसा ऑप्शन जो निगेटिव होगा तो उसको हम टिक ही नहीं करेंगे। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ध्यान देना। DEFINITE INTEGRATION में अगर आपने जिस फंक्शन को इंटीग्रेट करना है उसका ग्राफ ड्रॉ कर लिया और अगर आपको मालूम है कि वो ग्राफ ऑलवेज एक्स एक्सिस के ऊपर ही रह रहा है तो ऑलवेज उसकी integration वैल्यू पॉजिटिव होगी। अगर कोई ग्राफ एक्स एक्सिस के नीचे ही रह रहा है तो उसकी integration वैल्यू ऑलवेज निगेटिव होगी, तो नेगेटिव वाले ऑप्शन को टिक करेंगे। और अगर ऊपर भी है एक्स एक्सिस के और नीचे भी है तो इस केस में डिपेंड करेगा कि कौन सा एरिया ज़्यादा है। अगर ऊपर वाला ज़्यादा होगा तो ओवरऑल पॉजिटिव वैल्यू आएगा, नीचे वाला ज़्यादा होगा तो नेगेटिव वैल्यू आएगा। तो इस कंसेप्ट को भी ध्यान में रखना, DEFINITE INTEGRATION में काफ़ी बार आपको काम आता है, ऑप्शन से आपको जाना है। तो I hope मेरा ये प्रयास आपको पसंद आया होगा। बेटा ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम तो मैं नहीं करा सकता हूँ क्योंकि you know video lecture की लेंथ लंबी हो जाएगी, बट DEFINITE INTEGRATION में हमने जितने प्रॉब्लम कराए हैं, जितने कंसेप्ट आपको दिए हैं, उन सबको अगर आपने अच्छे से कर लिया, उस पर बेस प्रैक्टिस कर लिया, तो डेफिनेटली इसके प्रॉब्लम को आप ईजिली कर लोगे। Thank you.